स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। अगर आपका भी एक सपना है 2024 में गवर्नमेंट जॉब करने का, गवर्नमेंट जॉब पाने का, तो ये एक अच्छी शुरुआत हो सकती है आप सबके लिए। आपने 2023 तक चाहे जो चीज़ें की, वैकेंसीज आई, फॉर्म भरा, नहीं हुआ सिलेक्शन, उन सबको पीछे छोड़ के आप एक नई एनर्जी के साथ, नई ऊर्जा के साथ, पूरे प्रयास के साथ फिर से लग सकते हैं गवर्नमेंट जॉब के लिए। एंड उसी क्रम में 2024 की नई वैकेंसीज भी आनी स्टार्ट हो चुकी हैं, जिसके क्रम में सेल इसको स्टील प्लांट की तरफ से वैकेंसी आ चुकी है जिसमें फॉर्म भरे जा रहे हैं। आप लोग उसका फॉर्म जरूर फिलअप कर दीजिएगा। फॉर्म भरने का वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल जाएगा। उसी क्रम में एक बम्पर वैकेंसी आपको बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की तरफ से देखने को मिल रही, जो कि हर साल जनवरी फरवरी के महीने में आती है और बम्पर वैकेंसी आती है। तो यहाँ पे कांस्टेबल पोस्ट की वैकेंसी है, कांस्टेबल ट्रेड्समैन जिसे कहा जाता है, वो वैकेंसी इसमें देखते हैं कौन कौन से कैंडिडेट्स यहाँ पे एलिजिबल होंगे। तो आइए देखेंगे, जो एक शॉर्ट नोटिस जस्ट जारी किया गया, एक रिमाइंडर है कि हाँ वैकेंसी आने वाली, आप लोग तैयार हो जाओ, वो चीज़ जारी किया गया। एंड प्रीवियस वैकेंसी का नोटिफिकेशन दिखा के इसमें हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से तरीके से जो कांस्टेबल ट्रेड्समैन की वैकेंसी आती है उसमें कौन कौन सी पोस्ट रहती है, क्या क्या उसमें एलिजिबिलिटी मांगा जाता है, क्या होती है सैलरी, क्या होगा सिलेक्शन प्रोसेस, उन सब के बारे में बात करेंगे। तो पहले आप ये एक शॉर्ट नोटिस देखिए यहाँ पे। एंड इसके पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट, ऐसी सभी अपडेट इन्फॉर्मेशन हम हमेशा आपके लिए लाते रहते हैं, तो इसके लिए आप लोग जुड़ सकते हैं tech study ITI YouTube channel से, चैनल को सब्सक्राइब करके एंड साथ में बेल आइकन को दबा के। और एक चीज़, वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिएगा। साथ में Tech Study ITI आप टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाएंगे तो वहाँ पे सभी तरह की अपडेट व पीडीएफ आपको मिलता रहेगा। आप कोई भी वहाँ क्वेरी अपनी कर सकते हैं और अच्छी तैयारी के लिए आप लोग Tech Study ITI का मोबाइल एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल कर लीजिएगा। अब यहाँ पे अगर वैकेंसी की बात करें तो इंडियन सिटीजन्स के लिए वैकेंसी होगी। Online applications male and female से इनवाइट किए जाएंगे 2140 पोस्ट पे। 1723 वैकेंसी मेल कैंडिडेट्स की होंगी, 417 वैकेंसी फीमेल कैंडिडेट्स की होंगी। पोस्ट होगी आपकी constable tradesman in BSF. Pay matrix level three का होगा, यानी इनिशियल पे आपका 21,700 बेसिक होगा। इसमें तीन परसेंट का एनुअल इंक्रीमेंट लगते हुए यहाँ तक जाता है आपका। साथ में H R A, D A, other allowances, यानी कुल मिलाकर आपकी सैलरी पैंतीस हज़ार के आसपास इन हैंड यहाँ पे बनेगी। इसके साथ साथ आपको बाकी जो फैसिलिटीज़ होती हैं, फैमिली मेडिकल, चिल्ड्रन एजुकेशन, रहने का, ये सारी फैसिलिटीज़ भी यहाँ आपको मिलेंगी। वैकेंसीज़ को घटाया बढ़ाया जा सकता है, बीएसएफ के पास वो राइट रहेगा, वो तो रहता हो राइट। एंड साथ में ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन जल्द इसका आ जाएगा और जैसे नोटिफिकेशन आ जाता है, जो एडवर्टीज़मेंट है उसके आने के तीस दिन के अंदर अंदर ऑनलाइन मोड में आपको फॉर्म फिलअप करने रहेंगे। ये 27 दिसंबर का एक लेटर है जो जारी किया गया बीएसएफ की तरफ से। तो इसी मंथ में, जनवरी के मंथ में या फेब के शुरुआत में ही आपको वैकेंसी देखने को मिल सकती है। अर्लियर इसके पहले जो वैकेंसी आई है उसमें क्या मांगा गया था, आइए उसको देख लेते हैं। इसके पहले देखिए ये वैकेंसी आपकी फेब 2023 की I think, यहाँ पे आप देख सकते हैं, हाँ फेब 2023 की है जब जारी की गई थी। इसमें टोटल बारह पोस्ट थी। इस बार तो लगभग पोस्ट आप मान लीजिए डबल है, तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी। ये भी लेवल थ्री की ही जॉब थी आपकी कांस्टेबल ट्रेड्समैन की पोस्ट पे। वैकेंसीज क्या क्या रहती हैं देखिए, constable cobbler, constable tailor, constable cook, constable water carrier, इसके अलावा constable washerman, constable barber, constable sweeper, constable waiter, ये सब वैकेंसीज यहाँ पे रहती हैं। इसमें एलिजिबिलिटी क्या मांगा जाएगा देखिए, अगर आप सोचें सिर्फ टेंथ और ट्वेल्थ पास, तो यहाँ लेवल थ्री की जॉब है, कोई लेवल वन की जॉब नहीं है ये। तो इसमें आप लोगों को जो सेल एक्सपीरियंस भी मांगा जाएगा, साथ में आपसे जो पढ़ाई है उसमें आईटीआई यानी ट्रेड सर्टिफिकेट या ट्वेल्थ या टेंथ मांगा जा सकता है। ठीक है, अभी हम आपको दिखाने वाले हैं। फीमेल के लिए भी यहाँ पे अलग अलग पोस्ट रहती है क्योंकि वैकेंसीज रिजर्व रहती हैं। इस बार चार सौ से ज़्यादा है तो फीमेल कैंडिडेट को भी बहुत अच्छा मौका यहाँ पे मिल रहा है। अब यहाँ देखिए वैकेंसीज़ की अगर बात करें तो सबसे पहले एज लिमिट जो होती है वो अट्ठारह से पच्चीस साल रखी जाती है जनरली। एक बार ऐसा हुआ था अट्ठारह से तेईस साल भी रखी गई थी, बट अट्ठारह से पच्चीस साल रखी जाती age. S C S T O B C candidates को एस सी एस टी को पाँच साल, ओ बी सी को तीन साल की एज में छूट मिल जाती है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर यहाँ बात करें तो इस बार क्या आती है, कांस्टेबल कुछ आईटीआई की ट्रेड भी आते हैं, अभी वो डिस्क्लोज नहीं हुआ, बट जो वैकेंसीज होती हैं उसमें से constable cobbler, tailor, washerman, barber and sweeper के केस में क्या होता है कि आपने दसवीं पास की हो, आपके पास प्रोफिशिएंसी हो इस ट्रेड में, मतलब आपके पास एक्सपीरियंस हो इस ट्रेड में काम करने का कम से कम एक साल दो साल, कुछ बार तो तीन साल का भी एक्सपीरियंस मांगा गया था जब कारपेंटर, प्लम्बर, वेल्डर इस तरह की वैकेंसीज आई हैं आईटीआई से रिलेटेड कांस्टेबल के साथ, तो उसमें थ्री इयर्स टू इयर्स ऐसा एक्सपीरियंस भी मांगा गया प्रीवियस जो नोटिफिकेशन थे उसमें। तो फुल नोटिफिकेशन का हम लोग वेट करेंगे क्योंकि बीएसएफ है, रिक्रूटमेंट में कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं, क्योंकि कई बार वैकेंसी आती, सीटें फुलफिल नहीं होती, तो कुछ ना कुछ वो लोग जो है उसमें बदलाव कर लेते हैं। And must qualify trade test, इसमें क्या होता है जब आप भरते हैं फॉर्म तो जो ये टेलर हो गया, जैसे बार्बर हो गया, स्वीपर हो गया, तो ये सारे आपसे वहाँ पे ट्रेड टेस्ट करवाए जाते हैं। ठीक है, वो ट्रेड टेस्ट अगर आप पास कर लेते हैं ना, उसके बाद ही आपका सिलेक्शन यहाँ पे होता है। जो बाकी वैकेंसी जैसे कांस्टेबल कुक की, वाटर कैरियर या वेटर की आती हैं जनरली अगर आएंगी, तो उसमें आपसे N S Q F level one का कोर्स मांगा जाता है फूड प्रोडक्शन या किचन में, एंड इसके साथ साथ कुछ एक्सपीरियंस भी यहाँ पे अगर आपके पास रहता है तो आप वो फॉर्म भर पाते हैं। मल्टी स्किल कैंडिडेट जो होते हैं उन्हें यहाँ पे एक्स्ट्रा प्रेफरेंस दिया जाता है। हाइट का भी यहाँ पे स्टैंडर्ड रखा जाता है, मेल कैंडिडेट्स के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल के लिए एक सौ पचपन, एंड चेस्ट का भी यहाँ पे रखा जाता है क्राइटेरिया पचहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर आपकी चेस्ट का जो है होना चाहिए साइज, ये यहाँ पे रखा जाता है कंडीशन। ठीक है, ये देखिए अगर एग्जामिनेशन की यहाँ बात करें तो फर्स्ट फेज़ में आपका रिटन एग्जामिनेशन होता है, बट एक बार इसको बदला भी गया था। रिटन एग्जामिनेशन को फर्स्ट फेज़ में ना करके पहले फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट पीईटी आपका करा दिया गया था, उसके बाद रिटन एग्जामिनेशन कराया गया था। ठीक है, तो इसको चेंज भी कर दिया गया था एक बार, बट इस बार फिर से आपका यही आ सकता है।
तो फर्स्ट फेज में रिटन एग्जामिनेशन आपके जो होते हैं उसमें आपको 100 नंबर का रिटन एग्जामिनेशन होता है, जिसमें 35% यूआर को, बाकी कैंडिडेट्स को 33% लाना होता है पास होने के लिए। क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जाते हैं तो जनरल अवेयरनेस जीके से 25 क्वेश्चन होते हैं, जनरल एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के 25 होते हैं, एनालिटिकल एप्टीट्यूड यानी रीजनिंग के 25 होते हैं और बेसिक नॉलेज जो होता है हिंदी एंड इंग्लिश के उसके 25 होते हैं। टोटल 100 क्वेश्चन, 120 मिनट का आपको यहाँ पे टाइम मिलता है, उसे आपको पास करना होता है। एंड ये पास कर लेने के बाद जो स्टैंडर्ड होता है वो टेंथ पास कैंडिडेट्स का ही लगभग रहता है यहाँ पे स्टैंडर्ड। एंड सेकेंड फेज आपका पीएसटी यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है एंड अगला फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होता है। स्टैंडर्ड में आपकी हाइट, वेट, चेस्ट ये सब नापा जाता है एंड इफिशियंसी टेस्ट में आपका जो रनिंग होता है वो आपसे करवाया जाता है। ये दोनों करने के बाद आप यहाँ पे फाइनल सेलेक्ट होते हैं। तो ये हो सकता है कि पीईटी पीएसटी पहले हो, उसके बाद रिटन एग्जामिनेशन हो। नंबर ऑफ फॉर्म कितने आते हैं उसके बेसिस पे बीएसएफ ये डिसाइड करता है कि उन्हें पहले क्या करना है। तो इस तरीके की वैकेंसी आएगी। इसके बाद आपका ट्रेड टेस्ट होता है, जैसे कॉबलर में आपसे जूते वगैरह पॉलिश करा के देखे जाते हैं, टेलर में आपसे कटिंग, क्लॉथ का स्टिचिंग, ये सब यूनिफॉर्म वगैरह कराया जाएगा। वॉशरमैन में जो खाकी उसको आयरन करना, धुलना, कॉटन का, वुलन का, ये सब कराया जाता है। बार्बर, स्वीपर, कुक, वाटर सभी का देखिए, कुक कुक वगैरह में ट्रेड टेस्ट रिक्वायर्ड नहीं, बट यहाँ एक्सपीरियंस आपसे, एक सर्टिफिकेट आपसे मांगा जाता है, ठीक है। तो ऐसी वैकेंसी आप सबके लिए आएगी। इसमें जो कैंडिडेट्स एलिजिबल रहेंगे आप लोग फॉर्म ज़रूर भरिएगा एंड फॉर्म भरने के बाद आप इसकी अच्छी तैयारी भी यहाँ पे कर सकते हैं। एंड तैयारी हम लोग चैनल पे भी आपके साथ सिलेबस पूरा शेयर करते हैं, साथ ही एप्लीकेशन पे हम आप सबके लिए जो है जल्द ही इन सब गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो कोर्सेस हैं वो अवेलेबल करा देंगे। तो एप्लीकेशन आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिएगा, जिससे आपकी तैयारी गवर्नमेंट जॉब की अच्छी चलती रहे। एंड फॉर्म भरना जैसे ही स्टार्ट होगा, डिटेल नोटिफिकेशन जैसे ही आएगा, आप तक वो इन्फॉर्मेशन हम पहुंचा देंगे। देखिए 20 फरवरी 2023 को नोटिफिकेशन आया था, इसका भी शॉर्ट नोटिस पहले जारी किया जा चुका था, बाद में ये जारी किया गया था यहाँ पे, ठीक है। तो जल्द ही आपका ऑफिशियल वेबसाइट पे उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, जो 2100 से ज़्यादा वैकेंसी इस बार आ रही है, तो काफ़ी बम्पर वैकेंसी रहने वाली है, आप लोग उसमें ज़रूर उसका फ़ायदा उठाइएगा। एंड यहाँ एक और कंडीशन होगी, कैंडिडेट जो होंगे हर स्टेट से अलग अलग वैकेंसी आती, जिनके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होगा ना वही यहाँ आती हर स्टेट से वैकेंसी, बट मान लीजिए यूपी के कुछ जोन से आई तो उसमें यूपी वाले कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना, उसी कंसर्न स्टेट से आप अप्लाई कर पाएंगे जिस स्टेट से वैकेंसी रहेगी। ऐसा नहीं होगा कि आप किसी भी स्टेट से, आप हो यूपी से और आप अप्लाई कहीं और से कर दें, तो ऐसा आप यहाँ पे नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे वो कंसर्न स्टेट का जो डिटेल है ना वो भी दिया रहता है, उसी स्टेट से आप उसी तरीके से अप्लाई कर पाएंगे यहाँ पे, बाकी आप कहीं और से अप्लाई नहीं कर सकते हैं।
यहाँ देखिए जैसे इस तरह से स्टेट के नाम दिए गए हैं तो इन सब जगहों पे वैकेंसीज आती हैं एंड यहाँ पे आगे जो है उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी जो रिक्रूटिंग एजेंसी रहेगी या सेंटर रहेगा उसका एड्रेस भी यहाँ पे दिया रहता है। यहीं आपका पीईटी पीएसटी जो है ये सब करवाया जाता है, तो उसी के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे फॉर्म भर पाएंगे। तो आपके पास उस स्टेट का, जैसे यहाँ देखिए पंजाब, हिमाचल, चंडीगढ़, ठीक है, तो ये अगर वैकेंसी आती तो आपके पास यहाँ का जहाँ भी आप अप्लाई करेंगे उसका आपके पास रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट साथ अगले वीडियो में। वैकेंसी अच्छी और भी वैकेंसी आती रहेंगी, आप तक हम इन्फॉर्मेशन लाते रहेंगे। जुड़े रहिएगा हमारे साथ। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा अपना।